दोस्तो पक्षी बहुत ही प्यारे और खुबसूरत होते हैं जिन में हमें अलागला ग्रंग और प्रकार देखने को मिलते हैं आज की वीडियो में हम आपके लिए दुनिया की सबसे खुबसूरत पक्षी मौर की कुछ अंदेखी और अनोखी प्रजाती लेकर आये हैं इन्हें देखने के बाद यकिनान आपका दिन बन जाएगा तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए क्योंकि ये काफ इंट्रेस्टिंग और खुबसूरत होने वाली है तो दोस्तो ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए सबसे पहले सब्सक्राइब बटन दबा कर बाजवाली बेल आइकन पर क्लिक करके और का अप्षन जरूर सेलेक्ट कर ले ग्रीन पीकॉक खौसकर साउत एस्या में पाये जाते हैं ये दिखने में हरे रंके होते हैं इसका 80% हिस्सा ग्रीन कलर कहोता है इसलिए इसे ग्रीन पीकॉक कहा जाता है आपको बता दे ग्रीन पीकॉक की साइज एक से लेकर 3 मीटर तक बढ़ती है ये दिखने में बहुत ह सुन्दर होते हैं इसलिए कुछ लोग इन्हें घरों में पालना पसंद करते हैं ग्रीन पीकाक खास तोर पर उत्तर पूर्वी भारत उत्तरी म्यानमार डच्छनी चीन थाइलेंड वियतनाम कंबोडिया और मलेशिया आदी देशों में पाये जाता है अपने पंग फैलाने के बाद ये काफ ही आकरसक नजर आते हैं आपको बता दे ये पीकाक इंडियन ब्रू पीकाक से मिलता जूलता है बस दोनों का रंग और प्रजाती अलग-अलग होती है ये पक्छी खाने में फूल पौधे इंसेक आदी चीजों को खाते हैं ये पीकाक जमीन पर ही घर बनाते हैं और उस पर हिंडे देते हैं वाइल्ड पलावन पीकाक मोर की प्रजातियों में ये पक्छी मध्य मकार के होते हैं ये पक्छी फिलिपिन्स की दच्छनी छेत्र में इस्थीत पलावन आइलेंड के जंगलों में पाये जाते हैं इस प्रजाती के पक्छी के नर के पंखो का रंग नीला होता है जबकि पूंच वाला हिस्सा काला जिस वर नीले रंग के गोल गोल निसान बने होते हैं जबकि माधा का कलर समान्यता भूरा होता है यह अपने पंखों को फैला कर माधा को अपनी तरह पाकर शिप्त करने की भर सक कोसिस करते हैं इसकी आखों का कलर लाल होता है जबकि यांखों के नीचे वाला हिस्सा सफेद होता है इस प्रजाती के मेल की उचाई 20 सेंटीमीटर तक होती है जबकि फिमेल की हाइट की बात करें तो ये 16 सेंटीमीटर तक होती है आपको बता दे वाइड लपलावन पीकाउग लगभग 15 सालों तक जिवित रह सकते हैं इस लिए इनका ज्यादा देख भाल करना पड़ता है इस प्रजाती की पीकाउग के पुरी दुनिया मे पापूलेशन का कोई ठोश आकड़ा नहीं आया है वाइड ब्लू पीकाउग इस मोर का नाम सुनते ही आप समझ गए होंगे कि हम किस तरह की पीकाउग की बात कर रहे हैं ये मोर सफेद और नीले रंग का मिसरन लगता है जो की दिखने में बड़ा ही खुबसूरत लगता ह इसकी गर्दन सफेद और नीले रंकी होती है और इनके पंक सफेद और ग्रीन कलर के होते है ऐसे कॉम्बिनेशन वाला मोर आपने सायद ही पहले कभी देखा होगा तो कैसा लग ये पीकाउग हमें नीचे कमेंड करके जरूर बताइएगा इस पक्षी को तो आप जानते होंगे यह भारत का राष्टी पक्षी है बर्षात के मौसम में काली घटा छाने पर जब यह पक्षी पंक फैला कर नाचता है तो वैसा लगता है मानो इसने हीरे से जड़ीत साही पोसाग पहनी हो इसलिए इस मौर को पक्षीयों का राजा कहते हैं नर मौर मुख्य रूप से नीले रंग की आकरीती जिस पर रंगी नाखु की तरह चित्ती बनी होती है जबकि मादा में पूछो का भाव होता है यह मुख्य रूप से छेतों में पाए जाते हैं जहां उन्हें चारे के लिए बेरीज अनाजादी मिल जाता है लेकिन यह साब छिपकलियों चूहे और गिलहरी वगेरा को भी खाते हैं वन छेत्रों में अपनी तेजवाजों के कारण यह असानी से पता लगा लिए जाते हैं और यह लंबे से नीले रंग की होती है हमारा राश्टी पक्षी मौर आपको कैसा लगता है हमें नीचे कमेंड में जरूर बताईएगा सिल्वर पीट पीकाक मौर की इस प्रजाती की खोज 1992 में USA ने की थी इनके सरीर का धिकतर हिस्सा वाइट कलर का होता है जिसमें 20-30% अलग कलर होता है आपको बता दे इसका कार इंडियन ब्रूपी काक के समान ही होता है ये दिखने में बहुत ही सुन्दर होते हैं खास कर जब ये अपने पंखों को फैलाते हैं तो इनकी खुबसूरती देखने लायक होती है दो ग्रेट आर्गूस फैजान ये पक्षी आपको बोर्नियों सुमात्रा और मलय पेने सुलादी देशों के टॉपिकल वर्सावनों में प्राकृतिक रूप से देखने को मिल जाएगा आपको बता दे इस पक्षी का भोजन मुख्य रूप से फल, बैरिस, सीट्स, पेड़ों की पत्तियां आदी होती है नर प्रजाती की पक्षी मादा को अकर्शित करने के लिए अपने पंखों को फैला कर गोलाई नुमा बना लेती है जैसा की आप वीडियो में देख सकते हैं नर प्रजाती की पूँच की साइज मादा की अकार की तूलना में बहुत लंबी होती है इसका रंग हलका गोल्डन कलर का होता है इसलिए इसे गोल्डन पीकाउग भी कहा जाता है जब ये अपने पंखो को खोलते हैं तो इनकी असली खुबसूरती का पता चलता है जो कि दिखने में काप ही आकर्शक होते हैं परपल पिंग पीकाउग ये पीकाउग दिखने में बहुत ही सुन्दर होते हैं इसके गर्दन के नीचे का हिस्सा परपल पिंग कलर का होता है जबकि इसके पंखो का कलर ग्रीन होता है इसकी पूंच में गोलाकार डिजाइन बनी होती है जो कि पिंग कलर की होती है ये बहुत ही रेयर होती है वाइट पीकाउग वाइट पीक आग दिखने में बहुत ही खुबसूरत होते हैं जब यह अपने पंखों को फैलाते हैं तो लोग उसे देखते ही रह जाते हैं वाइट पीक आग अधिकतर भारत में ही पाये जाते हैं यह एक विशेस मोर है अनुवान सिख भिन्नता के काराण इसका रंग पाय दे जाते हैं वैसे आपको बता दे वाइट पीकाक पूरी दुनिया में बहुत ही रेयरेनीमल में सामिल है वाइट पीकाक आपको भारत के करनाटक राज्यमे इस्थित बांदेली वाइल्ड लाइप सेंचूरी में देखने को मिल जाएगी जब यह पीकाक अपना पीकाक रेट पीकाक बहुत ही रेयर होते हैं इसके गर्दन के नीचे कहिस्सा लाल रंग का होता है जबकि इसकी पीट का कलर परपल होता है इसके पंखों पर गोल गोल जो डिजाइने होती है वो रेट कलर की होती है यह दिखने में काप ही आकर्शक लगते हैं केमियो ब्लेक सोल्डर पीकॉक के गर्दन के नीचे कहिसा ब्लेक कलर कहोता है जब यह अपने पंक फैलाते हैं जैसा कि आप वीडियो में देखी रहे हैं तो यह काफ ही आकर्शक लगते हैं यह खाने में फल पत्ती और छोटे छोटे इंसेक्ट खाना पसंद करते हैं यह पक्षी इतने सुन्दर है कि कि यह किसी को भी अपनी तरफ देखने के लिए मजबूर कर सकती है इसके पंक हलके सुनहरे रंके होते हैं कांगो पीका यह पक्षी अफरीका में पाया जाता है इसकी पून्च छोटी और गोल होती है इसके सीर पर सफेद रंक क्राउन होता है इनका सोभाव सांत और हुमन फ्रेंडली होता है आपको बता दे कांगो पीका कफरीका का राश्टी पक्षी है और इसका सिकार करना वहाँ पर गैर कानूनी है इस पक्षी की गर्दन औरेंज कलर की होती है और गर्दन के नीचे वाला हिस्सा नीले और काले रंकी होती है इसके पीट का रंक अमूमन हरा होता है इस खुब स प्रशूरत कांगो पीकाउक की लेंद की बात करें तो ये 64 से 70 सेंटीमीटर तक बढ़ सकते हैं इन पक्षियों की खाने की चीजों पर गौर करें तो इलग भग सारे छोटे इंसेक्स खाते हैं और इसी के सांस सांथ ये पाउधे भी खाना पसंद करते हैं इसे कांगो में पहां से विजना जाता है ग्रेपी काउक फैजन्ट में आरमार का राष्थी पक्षी है इसकी लंबाई 78 सेंटीमीटर तक बढ़ती है आपको बता दें इसका पूरा सरीर ग्रे कलर का होता है जबकि इसके पंग ब्लू और परपल कलर का होता है ग्रेपी काउक बड़े ह समके होते हैं ये तक रिबंची 70 cm तक बढ़ सकते हैं ये खाने में छोटे छोटे कीड़े फल पत्ते आदी खाना पसंद करते हैं अगर हम इस पक्षी को ध्यान से देखे तो ये सिर्फ ग्रे कलर के ना होकर इन में बहुत से रंग छुपे होते हैं आपको बता दे इसे कौन सा मोर सबसे ज्यादा खुब सूरत लगा हमें नीचे कमेंड करके जरूर बताना और यार ये वीडियो बनाने के लिए हमें बहुत ज्यादा महनत लगी है तो इसे लाइक जरूर कर देना और हां इसको सेयर करना मत भुलना धन्यवाद